Hey guys, welcome back to genuine airdrops channel. नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एक ब्रांड न्यू प्रोजेक्ट के बारे में जिसकी बैकिंग बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, बहुत ही अर्ली स्टेज के अंदर है एंड डेली बेसिस पर हम लोग कॉइन्स को अर्न कर सकते हैं अपने इंटरनेट कनेक्शन को यूज़ करते हुए। एक यूनिक कॉन्सेप्ट है एंड सप्लाई भी मोस्ट प्रॉबेबली उसकी लिमिटेड ही है। तो पूरा डिटेल से बात करेंगे दोस्तों, क्या प्रोजेक्ट है, क्या कॉन्सेप्ट है, कैसे एयरड्रॉप को ज्वाइन करना है। तो पूरे वीडियो को आप लोग देखते रहिए, एक भी पार्ट को आपने मिस नहीं करना है। एंड सबसे पहले दोस्तों मैं आपको लेकर चलता हूँ हमारे ट्विटर हैंडल की तरफ। अगर आपने हमारे ट्विटर को फॉलो नहीं किया है so make sure to follow us on Twitter and make sure to press the bell notification icon as well, क्योंकि यहाँ पर बहुत से पोस्ट हैं, थ्रेड्स हैं जो आपके साथ पोस्ट करते रहते हैं डिटेल से डिस्क्राइब करके सीक्वेंस वाइज, जिसको आप लोग ईजिली समझ के यहाँ पर फॉलो कर सकते हैं टास्क को। एंड अगर आपने हम दोस्तों टेलीग्राम चैनल को भी नहीं ज्वाइन किया so make sure to follow us on Telegram channel as well. Immediate जो अपडेट होती है, इन्फॉर्मेशन होती है, वो दोस्तों सबसे पहले आपको टेलीग्राम पर मिलती हैं। आज की इस वीडियो में दोस्तों हम जिस प्रोजेक्ट के बारे में बात करने वाले हैं इसका नेम है दोस्तों GAGA node. GAGA node दोस्तों क्या है, कैसे है एंड कैसे वर्क करता है, क्या इनका प्रोजेक्ट का कॉन्सेप्ट है, इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले मैं आपको लेकर चलता हूँ दोस्तों यहाँ पर इनकी मेन वेबसाइट के ऊपर, इनके मेन प्रोटोकॉल के ऊपर, जो कि है दोस्तों Meson Network. Meson Network दोस्तों और GAGA node, ये दोनों एक ही कंपनी के डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पर आ, कह सकते हैं सर्विसेज हैं और दोनों एक ही कॉन्सेप्ट के लिए वर्क करती हैं, यानी कि दोनों एक ही सर्विस के लिए वर्क करती हैं, लेकिन दोनों का वर्क करने का वे डिफरेंट है। यानी कि यहाँ पर आ, जो Meson Network है दोस्तों ये यहाँ पर सर्विस प्रोवाइड करता है एंड यहाँ पर GAGA node है वो उस सर्विस को एग्जीक्यूट रन करने का काम करता है सिंपल वे में। बट इन दोनों के अपने खुद के खुद के डिफरेंट टोकन्स यहाँ पर होंगे, ठीक है। Meson Network का अपना खुद का मेसन टोकन होगा और GAGA node का अपना खुद का गागा टोकन होगा। तो हम लोग एयर ड्रॉप के थ्रू फ्री में यहाँ पर इन टर्म्स ऑफ हम एयर ड्रॉप बोल सकते हैं, एग्जैक्टली एयर ड्रॉप नहीं बोलेंगे कि माइनिंग यहाँ पर होगी हमारे इंटरनेट कनेक्शन को यूज़ करते हुए। तो यहाँ पर अभी स्टार्टिंग में जितने टोकन्स अर्न करने हैं दोस्तों कर लो, क्योंकि आगे चल के इसकी सप्लाई वो है दोस्तों मोस्ट प्रॉबेबली लिमिटेड हो जाएगी एंड क्या सप्लाई रहेगी क्या नहीं रहेगी उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। तो सबसे पहले समझते हैं ये Meson Network वर्क कैसे करता है। दोस्तों यहाँ पर जैसे कि लिखा है bandwidth trading platform built on blockchain, यानी कि Meson Network क्या करता है, हम जितने भी वर्ल्ड वाइड जितने भी यूज़र हैं जो इंटरनेट को यूज़ करते हैं उनका जो फ्री बैंडविड्थ टाइम होता है ना, जैसे कि आप काम कर रहे हो लेकिन आपके इंटरनेट का यूज़ नहीं हो रहा एंड बैंडविड्थ उस टाइम पर फ्री है, तो ये बैंडविड्थ को यूज़ करता है। जब जब इंटरनेट से कनेक्शन आपका कनेक्ट होगा आपके फ़ोन में, ये बैंडविड्थ को यूज़ करेगा। बैंडविड्थ से मतलब होता है दोस्तों आपके इंटरनेट की स्पीड एंड आपके आईपी एड्रेसेस। आपकी बैंडविड्थ स्पीड जितनी भी होगी 100 Mbps, 50 Mbps, 200 Mbps, उस स्पीड को ये यूटिलाइज़ करेगा एंड वहाँ पर स्टोर करेगा as a I P V four technology के साथ। एंड ब्लॉकचेन पर दोस्तों उनका ये पूरा कॉन्सेप्ट रेडी किया हुआ है।
तो यहाँ पर अगर हम इसके बारे में थोड़ा डिटेल्स समझें तो आप देखेंगे यहाँ पर क्या लिखा है, इनका विजन क्या है। Meson Network is trying to create the world largest bandwidth market place in the future. Here user can exchange their unused bandwidth resources with Meson for tokens. यानी कि हम मेसन को यूज़ करेंगे, इनके जो GAGA node है एप्लीकेशन है उसको यूज़ करेंगे, ये हमारा बैंडविड्थ को यूज़ करेगा एंड उसके बदले में हमें टोकन देगा। And those who need bandwidth will come to Meson's market to borrow the bandwidth anywhere in the world. यानी कि मान लीजिए आपके पास इंटरनेट कनेक्शन है लेकिन आपके पास स्पीड नहीं है, ठीक है, या इंटरनेट कनेक्शन थोड़ा बहुत भी कैसे भी है, तो आप Meson Network पर आइए एंड वहाँ पर आ, इनके जो मार्केट प्लेस होगा वहाँ से बैंडविड्थ को बोरो की जा सकती है। तो कुछ इस तरीके का कॉन्सेप्ट है, यानी कि इंटरनेट कनेक्शन बहुत बेकार है और आपको अच्छी स्पीड चाहिए तो वहाँ पर इसका यूज़ होगा, या फिर इंटरनेट कनेक्शन नहीं है तो किसी दूसरे तरीके से यहाँ पर बोरो करने का तरीका होगा। अब दोस्तों ये एक न्यू आइडिया है, बिल्कुल न्यू आइडिया है, मार्केट में कैसे प्ले आउट होगा फ्यूचर में जाके इसके बारे में अभी कुछ भी गारंटेड नहीं कह सकते। ये एक तरीके की एक न्यू कह सकते हैं स्टार्टअप है, एक न्यू इनिशिएटिव है जो मार्केट में आया है, ब्लॉकचेन इंडस्ट्री में आया है एंड हो सकता है फ्यूचर में बहुत अच्छा परफॉर्म करे। एंड यहाँ पर अगर आप इनकी बैकिंग देखोगे दोस्तों तो इनके बैकर्स काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी अच्छे इन्वेस्टर्स ने इसके अंदर इन्वेस्ट किया है। मास्क यहाँ पर है एंड कुछ वेंचर्स हैं जो काफ़ी अच्छे खासे वेंचर्स हैं। एंड सबसे ज़्यादा दोस्तों अगर आप इनके ट्विटर पर जाएंगे तो आप देखेंगे कि होबी के साथ आजकल इनका काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर ए एम ए चल रहा है एंड प्रमोशंस यहाँ पर चल रहे हैं। तो होबी रिसर्च के साथ यहाँ पर चल रहा है। होबी रिसर्च बेसिकली होबी की इन्वेस्टमेंट वेंचर है एंड यहाँ पर ऐसे ही दूसरे वेंचर्स हैं जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो इसी तरीके से दोस्तों GAGA node क्या करेगा, जो Meson Network का जो कॉन्सेप्ट है, तो GAGA node नोड्स रन करने का काम करेगा, यानी कि जहाँ पर बैंडविड्थ का यूज़ कहाँ पर होगा, जब तक आप नोड रन नहीं करेंगे तब तक आपके बैंडविड्थ का यूज़ नहीं ले पाएगा ये। तो हम नोड को रन करेंगे अपने मोबाइल में, अपने कंप्यूटर में, कहीं पर भी नोड को रन कर सकते हैं, वहाँ पर हमारे बैंडविड्थ का यूज़ होगा एंड उसके बदले में हमें गागा टोकन्स यहाँ पर मिलेंगे। अब हो सकता है शायद आप में से बहुत से लोग ये सोच रहे हो अगर ये हमारे इंटरनेट का यूज़ करेगा तो हमारे इंटरनेट का डेटा भी बहुत जल्दी जल्दी रिड्यूस होगा। दोस्तों डेटा रिड्यूस नहीं होगा, ये जस्ट हमारे बैंडविड्थ का यूज़ करेगा, हमारे बी पी एस का यूज़ करेगा। ये देखेगा कि हमारे इंटरनेट की जो बैंडविड्थ है वो कितनी हाई है, उस चीज़ का यूज़ करेगा एंड उसको स्टोर करेगा एंड उसको स्टोर करने के बाद ये लोग यूटिलाइज़ करेंगे, उसके बदले में हमें टोकन्स देंगे। तो ठीक है, डिफरेंस यहाँ पर डेटा यूज़ करने में तो बहुत कम डेटा खर्च होगा। जैसे आप नॉर्मल सर्फिंग वगैरह करते हो और यूट्यूब वीडियोस वगैरह देखते हो तो बहुत लिमिटेड ही डेटा यहाँ पर रिड्यूस होगा। अब दोस्तों यहाँ पर हम लोग समझते हैं कि ये airdrop किस तरीके से ज्वाइन करना है। हम इसको काइंड ऑफ airdrop बोल सकते हैं, एक तरीके की माइनिंग है यहाँ पर जिसमें हम टोकन्स को अर्न कर सकते हैं। अपनी कम्युनिटी में स्टिल बहुत से ऐसे लोग हैं जिन्होंने इसको कुछ दिन पहले स्टार्ट किया था एंड अच्छे खासे टोकन्स यहाँ पर वो लोग अर्न कर रहे हैं। तो डेली बेसिस पर मेरे ख्याल से हज़ार हज़ार पंद्रह सौ टोकन डेली बेसिस पर ईजिली अर्न हो सकता है स्टार्टिंग में एंड धीरे धीरे करके ये रिवॉर्ड माइट भी लो यहाँ पर हो जाएगा। तो अब इसके बारे में ज़्यादा कुछ फर्दर इन्फॉर्मेशन नहीं है, लेकिन जो भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है वो यहाँ पर मैंने आपके साथ इस थ्रेड के अंदर मेंशन की है। तो उस थ्रेड को आप लोग रीड करना, बाकी इंपॉर्टेंट क्या क्या चीज़ें इस थ्रेड के अंदर वो हम लोग समझ लेते हैं कि कैसे हम लोग माइनिंग को स्टार्ट करना है, ठीक है।
तो माइनिंग को स्टार्ट करने के लिए दोस्तों सिंपली सबसे पहले तो आपने इनकी वेबसाइट पर रजिस्टर करना है। इस वेबसाइट पर रजिस्टर करने का प्रोसेस बिल्कुल दोस्तों नॉर्मल है, जैसे कि यहाँ पर हम लोग ईमेल एड्रेस एंड पासवर्ड डाल के रजिस्टर कर सकते हैं, कैप्चा डालना and send me we code, यानी कि आपके ईमेल पर एक आ, कैप, आ, कोड जाएगा, ओ टी पी कोड जिसे हम बोलते हैं, वो यहाँ पर आप लोग डालिएगा। एंड ये जो ओ टी पी कोड होगा दोस्तों ये न्यूमेरिकल्स में नहीं होगा, ये जस्ट लेटर्स में होगा, ठीक है। तो वो आपने डालना, साइन अप करना है एंड लॉग इन करना है। लॉग इन करने के बाद दोस्तों आपका जो पैनल है, डैशबोर्ड का पैनल, वो कुछ इस तरीके से यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। सिंपल पैनल है। इंस्टॉल एंड रन पर जब आप जाओगे तो यहाँ पर आपको एक टोकन आईडी मिलेगी, जो कि एक यूनिक टोकन आईडी होगी हर एक अकाउंट की। इस टोकन आईडी के थ्रू हम अपने नोट को सिंक्रोनाइज कर सकते हैं, जो कि एक मिनट के अंदर यहाँ पर हो जाता है डाउनलोड करने के बाद, एंड तुरंत यहाँ पर ये नोट भी रन हो जाता है। कोई बहुत बड़ा लंबा प्रोसीजर नहीं है इसका। उसका दोस्तों इसके साथ ही साथ आपने यहाँ पर इनका ये ऐप, मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड करना है, ठीक है। ये मोबाइल ऐप का लिंक है, एपीके डाउनलोड हो जाएगा डायरेक्टली। एपीके को इंस्टॉल करना होगा दोस्तों। इंस्टॉल करने के बाद जो आपने टोकन आईडी कॉपी करी थी वो टोकन आईडी यहाँ पर आपने पेस्ट करना एंड स्टार्ट माइनिंग पर क्लिक करना। आपके सामने मैसेज आ जाएगा mining started successfully, and then यहाँ पर आपका काम यहाँ पर ऑलमोस्ट 80% कंप्लीट होता है। इसके बाद आप लोग आ सकते हैं अपने बैक वेबसाइट पर, एंड वेबसाइट पर आने के बाद आप जब नोट्स पर जाएंगे तो यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं कि आपने जो नोड रन करा था, वो, जो टोकन आईडी मोबाइल के अंदर इंसर्ट करी थी, मोबाइल एप्लीकेशन के अंदर स्टार्ट करी थी, वो यहाँ पर ही डिटेक्ट कर लेगा एंड यहाँ पर आपका दिखा देगा कि आपका नोड ऑनलाइन है। एंड इसके साथ ही साथ जब आप रिवॉर्ड के बटन पर क्लिक करते हो दोस्तों तो यहाँ पर आपको दिखाएगा कि कितना रिवॉर्ड आप यहाँ पर अर्न कर रहे हो। ये जस्ट आप एक घंटे के अंदर है 110 टोकन यहाँ पर अर्न हुए हैं दोस्तों। एंड जो एस्टिमेटेड राउंड यहाँ पर हर 30-40 मिनट के अंदर राउंड वाइज यहाँ पर चेंजेस होते रहते हैं। अब ये राउंड का दोस्तों एग्जैक्टली क्या फंडा है इसके बारे में एग्जैक्टली इन्फॉर्मेशन नहीं है अभी, लेकिन ये राउंड हर 30 मिनट के अंदर चेंज होते हैं। हर 30 मिनट के अंदर आपका यहाँ पर अपडेट होता है एंड किस कंट्री से आप बिलोंग करते हो दोस्तों वो भी यहाँ पर मैटर करता है। तो जैसे कि अभी आप देख सकते हैं ये मेरे टोकन हैं, अभी यहाँ पर अर्न हुए हैं, 2 घंटे के अंदर ही यहाँ पर अर्न हुए हैं। And estimated reward for this round is around almost 10 token यहाँ पर ही बता रहा है दिस राउंड के लिए, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पर माइनिंग रूल्स पर अगर क्लिक करते हैं तो आपको पता चलेगा जो रेसिडेंटल रिवॉर्ड है वो यहाँ पर 10 है एंड डेटा सेंटर जो रिवॉर्ड है वो यहाँ पर 1 है। यानी कि डेटा सेंटर यानी कि आ, ऐसे आईपी एड्रेसेस जो डायरेक्टली डेटा सेंटर से कनेक्ट होते, मतलब डेटा सेंटर से बिलोंग करते हैं, उनको शायद रिवॉर्ड कम होगा। एंड रेसिडेंटल मतलब एक ऐसे अगर आप किसी टाउनशिप के अंदर रहते हो एज अ नॉर्मल कंज्यूमर आप इंटरनेट बैंडविड्थ का यूज़ कर रहे हो तो उन लोगों को ज़्यादा हुआ, ये सब डिटेक्ट कर लिया जाता है। एंड आप अगर कंट्री से हो, अमेरिका से, हांगकांग से, चाइना से, तो उन लोगों के रिवॉर्ड यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट है। थाईलैंड वालों के लिए रिवॉर्ड यहाँ पर सबसे ज़्यादा है। एंड डिफ़ॉल्ट यानी कि अदर कंट्री से हो तो अप टू 10 टोकन पर यहाँ पर 30 मिनट में यहाँ पर अप टू 10 टोकन पर 30 मिनट में यहाँ पर मिलेगा, ठीक है।
जिसमें कि कभी कम हो सकता है रिवॉर्ड, कभी ज़्यादा हो सकता है, कभी चार पाँच भी हो सकते हैं, तीन चार भी हो सकते हैं, सात आठ भी हो सकते हैं, दस भी हो सकते हैं, ठीक है। तो ये यहाँ पर कंट्री वाइज थोड़ा डिफरेंट डिफरेंट है। अब ये किस बेसिस पर डिपेंड करता है दोस्तों, इसके बारे में ज़्यादा डिटेल नहीं है, लेकिन जो है दोस्तों फिलहाल यहाँ पर यही है। एंड दोस्तों जो भी टोकन्स आप अर्न कर रहे हो एवरी डे में, वो एवरी डे यानी कि हर चौबीस घंटे में आपके मेन बैलेंस के अंदर ट्रांसफ़र हो जाते हैं ऑटोमेटिकली, ठीक है। तो अभी देख सकते हैं इस वाले राउंड के अंदर मुझे तीन साढ़े तीन टोकन करीब यहाँ पर ही दिखा रहा है। एंड तो इसी तरीके से कम ज़्यादा यहाँ पर ये अमाउंट होता ही रहता है। तो यहाँ तक तो बात हो गई दोस्तों इसको ज्वाइन करने की, किस तरीके से ज्वाइन करना होता है। अब हम जाते हैं यहाँ पर दोस्तों अपने थ्रेड नंबर फिफ्थ पर। इस थ्रेड के अंदर यहाँ पर हम लोगों ने बात किया है इसके सप्लाई के बारे में, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है आप सभी के जानने के लिए। तो यहाँ पर जैसे कि लिखा है currently Gaga doesn't have any specific supply. Gaga के बारे में कोई भी स्पेसिफिक सप्लाई भी टीम ने अनाउंस नहीं करी है, ठीक है। As you know Gaga is operate by Meson Meson network, तो मेसन नेटवर्क के थ्रू ऑपरेट है क्योंकि उसी प्रोजेक्ट के ये गागा नोड्स हैं। As admin said tokenomic will be same as Meson as it has hundred million supply. तो एडमिन ने ये बोला है कि जो गागा की जो सप्लाई होगी वो डिपेंड करेगी Meson Network के टोकन मैट्रिक पर और आ, कुछ हद तक वहाँ पर सेम होगी। जैसे कि आप देख सकते हैं इस स्क्रीनशॉट के अंदर एडमिन ने यहाँ पर लिखा है GAGA node follows the tokenomics of Meson network, so it's it don't have a separate tokenomics और सप्लाई। तो फॉलो करने से मतलब है कि गागा की आ, जो Meson Network है उसकी जो सप्लाई है दोस्तों मेसन टोकन की वो है hundred million. So most probably जो गागा की सप्लाई होगी वो भी दोस्तों यहाँ पर हंड्रेड मिलियन के आसपास ही यहाँ पर होनी चाहिए। तो यहाँ पर किसी एक पर्सन ने क्वेश्चन पूछा है, so Gaga should be a hundred million too. यहाँ पर एडमिन बोलते हैं GAGA node follows the tokenomics of Meson network, Gaga credit itself does not have a fixed supply. And साथ ही साथ में एडमिन ने यहाँ पर बोला है depends on the mined amount, यानी कि जितने गागा टोकन्स माइन होंगे उतने ही मार्केट के अंदर सर्कुलेशन में आएंगे। एंड इस और गागा के बारे में एग्जैक्टली टीम ने पूरा डिटेल से डिस्क्राइब नहीं किया है अपनी डॉक्यूमेंट्स के अंदर, मैंने सब जगह यहाँ पर चेक कर लिया। तो उसका मतलब यह है कि मोस्ट प्रोबेबली गागा की जो 100 मिलियन सप्लाई है उसी को ये फॉलो करेगा। एंड टीम ये भी बोल रही कि ये गागा क्रेडिट है। गागा क्रेडिट का मतलब होता है एक तरीके से क्रेडिट स्कोर या पॉइंट्स, बट इनकी मेन वेबसाइट पर यहाँ पर लिखा है टोकन्स। तो यहाँ पर थोड़ी सी कन्फ्यूजन क्रिएट करने वाली चीज़ है कि ये पॉइंट्स हैं या वाकई में टोकन्स हैं। अगर ये क्रेडिट्स होते हैं या पॉइंट्स होते हैं तो ये जब ओरिजिनल गागा टोकन जो आएगा, ऑफिशियल गागा टोकन आएगा, हो सकता है उसके अंदर ये स्वैपिंग रेशियो के साथ स्वैप हो, ठीक है। और अगर ये गागा टोकन्स हैं तो यहाँ पर ये जो हमें मिल रहे हैं ये as it is same token यहाँ पर मिल रहे हैं। और मुझे लगता है कि जिस हिसाब से यहाँ पर माइनिंग हो रही है, daily ke 1000-1500 टोकन मिल रहे हैं, तो ये हंड्रेड मिलियन सप्लाई में ओरिजिनल गागा टोकन्स तो नहीं होंगे, जहाँ तक मुझे लगता है क्रेडिट्स ही होंगे। लेकिन बाद में जब गा-, गागा टोकन आएगा, अगर इसकी हंड्रेड मिलियन सप्लाई होती है तो फॉर श्योर जहाँ तक मुझे लगता है दोस्तों ये रेशियो के साथ, किसी ना किसी रेशियो के साथ वहाँ पर टीम इसको स्वैप करेगी। एंड एक और इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर मेंशन की हुई है, जब आप बैलेंस पर जाते हैं तो दोस्तों आप रीड करेंगे you will be able to exchange these tokens to USD with third parties on GagaNode platform. Please note that the exchange buy sell feature will be live in near future.
यानी कि आप यहाँ पर ट्रांसफ़र करके किसी को बाय सेल कर सकते हो गागा क्रेडिट्स और टोकन्स जो भी हैं ये, लेकिन यहाँ पर इनकी एक्सचेंज पर बाय सेल फ्यूचर में स्टार्ट होगी। यानी कि ये जो गागा टोकन्स हैं या गागा क्रेडिट्स हैं जो भी हैं, ये ट्रेडेबल होंगे बहुत जल्दी और ये इसी साल के अंदर होंगे, दो तीन चार महीने बाद, पाँच महीने बाद जब भी होंगे, लेकिन डेफिनेटली ये ट्रेडेबल होंगे। एंड इसी चीज़ को देखते हुए दोस्तों हमारे bit India O T C escrow group के अंदर बहुत से लोग गागा कॉइन्स को बाय सेल यहाँ पर कर रहे हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं want to buy Gaga, want to sell Gaga. तो यहाँ पर बहुत से लोग यहाँ पर गागा टोकन को बाय सेल करने में इंटरेस्टेड हैं एंड अपनी अपनी यहाँ पर जो भी है प्राइस वो लगा रहे हैं अनऑफिशियल वे में। तो आप भी अपने गागा टोकन को बाय सेल यहाँ पर कर सकते हैं, लेकिन मैं यही बोलूँगा कि आप लोग वेट करें इसके मेन नेट तक का पॉसिबल हो सके तो। और बाकी इसकी सप्लाई क्या होगी दोस्तों उस पर मैटर करेगा इसकी पूरी प्राइस। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर रेफरल रिवॉर्ड है, ट्वेंटी परसेंट कमीशन पर आप रेफर कर सकते हैं अपने किसी भी फ्रेंड को। सो फिलहाल ओवरऑल दोस्तों गागा से रिलेटेड यहाँ पर यही है। एंड आप हमारे इस थ्रेड को जाके रीड करना, यहाँ पर डिटेल से आपके साथ शेयर किया है, रोड मैप के बारे में शेयर किया है। इन्होंने बोला है कि 2023 के अंदर ये ई वी एम चेन्स पर अपने गागा टोकन्स को लेकर आएंगे फर्स्ट ऑफ ऑल, यानी कि किसी भी चेन पर ला सकते हैं, पॉलीगॉन पर ला सकते हैं या फिर B N B smart chain पर ला सकते हैं, किसी भी चेन पर ला सकते हैं। एंड यहाँ पर उसके बाद मेसन की खुद की ब्लॉकचेन यहाँ पर आएगी, तो 2024 में ये अपनी मेसन चेन पर भी लेकर आएंगे, क्यू फोर में या क्यू वन में 2024 के यहाँ पर पॉसिबल है। तो उसको मिस नहीं करें दोस्तों, माइनिंग को यहाँ पर करते रहें। स्टार्टिंग में टोकन ये ज़्यादा मिल रहे हैं, धीरे धीरे करके ये टोकन मोस्ट प्रॉबेबली हो सकता है कुछ टाइम में कम हो जाए, लेकिन इसके बारे में कुछ इनका कोई चार्ट नहीं है कि कम होंगे या नहीं होंगे, लेकिन इसकी सप्लाई क्या होगी वो सबसे बड़ा यहाँ पर क्वेश्चन है। तो जाओ जाकर एडमिन से पता करो, फाइंड करो इस चीज़ के बारे में, और मुझे कोई इन्फॉर्मेशन मिलती है अच्छी सी तो मैं आपके साथ उसको ज़रूर शेयर करूँगा हमारे टेलीग्राम चैनल पर एंड ट्विटर पर। तो अभी के लिए दोस्तों इतना ही है, जल्द ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, नए यूरोप के साथ। तब तक के लिए दोस्तों bye bye, take care and see you soon.